नमस्कार दोस्तों, आज है 18 January 2024 और 18 जनवरी का जो भी इंपॉर्टेंट Current Affairs है उसको अपन डिटेल एनालिसिस और स्टैटिक्स जीके के साथ इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को अंत तक ध्यान से देखिएगा। अंत में मैं आपसे कुछ क्वेश्चन पूछूंगा जिनके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देने हैं और कल जो क्वेश्चन पूछे थे उनके राइट आंसर भी आज अपन डिस्कस करेंगे। अगर आपको इस क्लास की पीडीएफ चाहिए तो वो मिलेगी Telegram channel पे। Telegram channel ज्वाइन करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram channel का लिंक है, वहां से आप Telegram channel को ज्वाइन कर लेना। अपने इस यूट्यूब चैनल पर प्रतिदिन सुबह छह बजे Daily Current Affairs नाम से एक क्लास आती है जिसमें उस दिन के Current Affairs को अपन डिटेल एनालिसिस और स्टैटिक्स जीके के साथ कवर करते हैं। तो प्रतिदिन का Current Affairs पढ़ने के लिए अभी लाल वाला बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल वाला आइकन जरूर प्रेस कर लेना जिससे प्रतिदिन सुबह छह बजे आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा और मुझे मोटिवेशन मिल जाएगा। इस वीडियो को कर दीजिए लाइक और चलिए आज की क्लास को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है? अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट काउंसिल जिसको आईसीसी बोलते हैं, तो अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट काउंसिल ने दिसंबर महीने के लिए men's player of the month किसको चुना है? ये कल ही चुना गया था, men's player of the month चुना गया है। ऑप्शन है विराट कोहली, शुभमन गिल, मोहम्मद शमी और पैट कमिंस। तो पैट कमिंस, पैट कमिंस जो ऑस्ट्रेलिया के कप्तान है उनको अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट काउंसिल ने दिसंबर महीने के लिए men's player of the month चुना गया है। ठीक है, आईसीसी का मुख्यालय कहाँ पर है? तो दुबई, संयुक्त अरब अमीरात, जिसको यूएई बोलते हैं। तो दुबई के अंदर और संयुक्त अरब अमीरात के अंदर आईसीसी का मुख्यालय है। दिसंबर महीने का men's player of the month किसको चुना गया है? पैट कमिंस को। ये पैट कमिंस की फोटो है। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट काउंसिल जिसको आईसीसी बोलते हैं उसने दिसंबर महीने के लिए women's player of the month किसको चुना है? पिछले वाले क्वेश्चन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है क्योंकि इसके अंदर इंडिया के प्लेयर को ही women's player of the month चुना गया था दिसंबर महीने के लिए, वो है दीप्ति शर्मा। ठीक है, इंडिया की ऑलराउंडर है दीप्ति शर्मा, इनको women player of the month चुना गया है दिसंबर महीने के लिए। ये इनकी फोटो है दीप्ति शर्मा की। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। 2024 सैन्य रैंकिंग में सबसे शक्तिशाली सेना किस देश की है? ठीक है, आपको पता है हर साल जनवरी के अंदर सैन्य रैंकिंग जारी होती है। ठीक है, उसके अंदर प्रथम स्थान पर या सबसे शक्तिशाली सेना इस बार 2024 के अंदर किसकी है? तो संयुक्त राज्य अमेरिका। जो अमेरिका है उसकी जो सेना है वो 2024 में सैन्य रैंकिंग में सबसे शक्तिशाली है। इसकी रैंकिंग कैसे जारी होती है, कितने सैनिक है उनके पास, कैसे कैसे हथियार है, उस हिसाब से इनकी रैंकिंग जारी होती है। ठीक है, दुनिया के सबसे शक्तिशाली सेनाओं वाले पांच देश कौन से हैं, तो आप इनको याद करने की कोशिश करना। वैसे आप दस देशों को याद करना, दस देशों में से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ऊपर के दस देश इस लिस्ट के अंदर और नीचे के दस देश आपको याद करने हैं और वो सारे मैं भी याद करवा दूंगा आपको। ठीक है, दुनिया के पांच पहले सबसे शक्तिशाली देश याद कर लो मैप से। प्रथम नंबर पर है अमेरिका। ठीक है, ये अमेरिका का उत्तरी अमेरिका महाद्वीप है जहां पर ये अमेरिका है और ये अलास्का है, ये दोनों ही अमेरिका का पार्ट है तो दोनों को चिन्हित कर रखा है। और एक नंबर पर अमेरिका की सेना आती है सैन्य रैंकिंग के अंदर। दूसरे स्थान पर आती है रशिया की। ठीक है, तो ये रशिया है, रूस है।
यूरोप महाद्वीप के अंदर रूस है और ये सेकंड स्थान पर आता है सैन्य रैंकिंग के अंदर। तीसरे स्थान पर रूस के जस्ट दक्षिण के साइड में जो चीन है वो आता है, ठीक है। तो चीन तीसरे नंबर पर आता है और चौथे नंबर पर आता है अपना भारत, ठीक है। तो फायर पावर के अंदर सैन्य रैंकिंग के अंदर भारत की रैंकिंग चौथी है। भारत से ऊपर चीन, रूस और अमेरिका है और भारत से नीचे पांचवें स्थान पर ब्रिटेन है। ब्रिटेन देश यहाँ पर स्थित है वर्ल्ड मैप में। तो वर्ल्ड मैप के हिसाब से मैंने आपको याद करवाने की कोशिश की है। जियोग्राफी के अंदर या कोई भी जगह अपन याद करते हैं, अगर उसको मैप के माध्यम से याद किया जाए तो बहुत ईजी हो जाता है उसको याद करना। तो इसीलिए मैंने ये पांचों देश आपको मैप के अंदर लिखवाए हैं। तो ये पांच तो आपको याद करने ही है, वैसे मैं आपको दस बताऊंगा। अगला क्वेश्चन क्या है? Global fire power military strength ranking, जिसको हिंदी के अंदर यही बोलते हैं सैन्य रैंकिंग, ठीक है। 2024 में सूचीबद्ध देशों में भारत का स्थान क्या है? तो जो देशों की पूरी सूची जारी की गई उसके अंदर भारत की रैंकिंग क्या है, इस क्वेश्चन में ऐसा पूछा है। भारत की चौथी रैंकिंग है। कौन सी रैंकिंग है? भारत की चौथी रैंकिंग है। दुनिया के पांच सबसे ताकतवर देश पिछली बार आपने मैप में देखे थे, अब बार बिना मैप के देख लो, ठीक है, फ्लैग के साथ। ये अमेरिका है, अमेरिका का फ्लैग है, एक नंबर पर आता है। रूस दो नंबर पर आता है, चीन तीसरे नंबर पर आता है, भारत अपना चौथे नंबर पर है और दक्षिण कोरिया पांचवें नंबर पर है, ठीक है। तो ये पांच देश हैं, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। उससे पहले शीर्ष दस सबसे शक्तिशाली सेनाएं कौन सी है इस रैंकिंग के अंदर वो देख लेते हैं। टॉप टेन सेनाएं कौन सी है, ये क्या है? तो ये स्कोर है। उनके कई पैमानों के हिसाब से स्कोर भी निकाले गए थे, तो इन स्कोर से आप देख सकते हो कि किसकी सेना पावरफुल है, लेकिन कितनी पावरफुल है किस देश से, ठीक है। यूनाइटेड स्टेट एक नंबर पर आता है, दो नंबर पर रशिया है, तीसरे नंबर पर चाइना है, चौथे नंबर पर इंडिया है, पांचवें नंबर पर साउथ कोरिया है, छठवें नंबर पर यूनाइटेड किंगडम है, सातवें नंबर पर जापान है, आठवें नंबर पर टर्की है, नौवें नंबर पर पाकिस्तान है और दसवें नंबर पर इटली है। तो ये दस देश है टॉप टेन देश। इसके अलावा लास्ट के दस देश कौन से हैं? सबसे कम शक्तिशाली सेनाओं वाले दस देश हैं, जिसके अंदर एक सौ पैंतालीसवीं रैंकिंग यानी सबसे कमजोर सेना किसकी है? भूटान की है। उसके बाद एक सौ चौवालीस नंबर पर मोल्दोवा देश की है, एक सौ तैंतालीस नंबर पर सूरीनाम आता है, एक सौ बयालीस नंबर पर सोमालिया आता है, एक सौ इकतालीस पर बेनिन आता है, एक सौ चालीस पर लाइबेरिया आता है, एक सौ उनचालीस पर बेलीज आता है, एक सौ अड़तीस पर सिएरा लियोन आता है, एक सौ सैंतीस पर मध्य अफ्रीकी गणराज्य आता है, एक सौ छत्तीस पर आइसलैंड आता है। तो ये नीचे के टॉप टेन देश हैं और ये ऊपर के टॉप टेन देश हैं। तो याद रखना है दोनों को, सबसे शक्तिशाली और सबसे कमजोर, ठीक है। सारे इंडेक्स मैंने याद करवा दिए, इसमें से कम से कम एक क्वेश्चन प्रतिवर्ष किसी न किसी एग्जाम में पूछा जाता है। तो आप जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो उस एग्जाम के अंदर इसमें से क्वेश्चन आने की पूरी संभावना होगी। मैं Current Affairs में तीन टॉपिक बता देता हूँ जिसको आपको याद करना होगा। एक तो जो भी खेल पुरस्कार दिए गए थे जिसके अंदर अर्जुन अवार्ड हो गया, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न हो गए, द्रोणाचार्य अवार्ड हो गए, इस पर एक क्वेश्चन कन्फर्म Current Affairs में पूछा जाता है। एक हेनले पासपोर्ट इंडेक्स आप याद कर लेना, ठीक है। तीसरी ये जो सैन्य रैंकिंग आती है, ये याद कर लेना। तीन टॉपिक अभी आप अर्जेंटली याद करो, इसमें से क्वेश्चन पूछा जाएगा आगामी एग्जाम के अंदर, ठीक है, क्योंकि तीनों अभी लेटेस्ट में जारी हुई है, ठीक है। आज अपन ने ये जो सेनाओं वाली है, ठीक है, जो global five military strength ranking है वो तो आज अपन ने इस वीडियो में डिस्कस कर ली है। इसके अलावा हेनले पासपोर्ट के लिए मैंने एक अलग से आठ मिनट की वीडियो बना के अपने इस यूट्यूब चैनल पर अपलोड करके वो देख लेना, उसकी लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। इसके अलावा जो अर्जुन अवार्ड है और जो खेल रत्न पुरस्कार दिए गए हैं, जिसके अंदर मेजर ध्यानचंद खेल रत्न हो गया, अर्जुन अवार्ड हो गए, उनकी भी मैंने एक अलग से क्लास डाल रखी है, तो उसकी भी लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। अगर वहां से आप नहीं देख पाओ तो आप वीडियो सेक्शन के अंदर जाना, वहां पर आपको पिछले चार पाँच दिनों के अंदर देखोगे तो वो क्लास मिल जाएगी। नहीं तो आप प्लेलिस्ट सेक्शन में जाना, वहां पर आपको Current Affairs नाम से जो प्लेलिस्ट मिलेगी उसके अंदर भी वो क्लास मिल जाएगी। इन दोनों क्लासों को देख लेना, इनमें से एक एक क्वेश्चन आने की पूरी संभावना है। और ये तीसरा पॉइंट हो गया, तो ती-, तीन पॉइंट Current Affairs में इंपॉर्टेंट है, इनमें से एक क्वेश्चन तो कंफर्म एग्जाम में बनता है। अगला क्वेश्चन क्या है, जल्लीकट्टू प्रतियोगिता किस राज्य में शुरू हुई है? तो ये कल शुरू हुई है जल्लीकट्टू प्रतियोगिता। तमिलनाडु राज्य के अंदर जल्लीकट्टू प्रतियोगिता शुरू हुई है। इस प्रतियोगिता में क्या होता है, एक सांड होता है जिसको छोड़ा जाता है, फिर कुछ लोग इसको काबू में करने की कोशिश करते हैं, इसको जल्लीकट्टू प्रतियोगिता बोलते हैं। इसका कोई ना कोई वीडियो आपने फेसबुक या यूट्यूब पर जरूर देखा होगा, ठीक है। इसके बारे में थोड़ा डिटेल एनालिसिस कर लेते हैं। तमिलनाडु राज्य में मदुरै जिले के अवनियापुरम गाँव में जल्लीकट्टू प्रतियोगिता शुरू हुई है। तमिलनाडु राज्य है जिसका मदुरै जिला है, जिसका गाँव कौन सा है, अवनियापुरम। जो अवनियापुरम गांव है उसके अंदर जल्लीकट्टू प्रतियोगिता शुरू हुई है। जल्लीकट्टू सांडों को वश में करने वाला खेल है। इसके अंदर एक सांड को वश में किया जाता है, बहुत, बहुत सारे लोग मिलकर उस सांड को वश में करने की कोशिश करते हैं, जिसकी जड़ें लगभग 2000 साल पुरानी है। यानी इस गेम की जो जड़ें हैं वो 2000 साल पुरानी है, काफी पुराना गेम है जो तमिलनाडु के सांस्कृतिक ताने बाने से गहरा संबंध दर्शाता है। प्रारंभ में उपयुक्त दूल्हे का चयन करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता था। पहले क्या होता था, अगर किसी की शादी करनी है तो उस सांड को छोड़ा जाता था और जो व्यक्ति उस सांड को काबू में कर लेता था उसकी शादी हो जाती थी। आज तो गवर्नमेंट जॉब मांगते हैं, पहले इस सांड को कंट्रोल में करना पड़ता था, ठीक है, क्योंकि जो व्यक्ति सांड को कंट्रोल में कर लेता था उसको वीर माना जाता था। तो वीरता और परंपरा के प्रतीक के रूप में विकसित हुआ था ये गेम, जिसका नाम है जल्लीकट्टू प्रतियोगिता, ठीक है। ये कल शुरू हुई है तमिलनाडु राज्य के अंदर, एग्जाम में पूछी जा सकती है। अगर आपको वीडियो की क्वालिटी और कंटेंट की क्वालिटी पसंद आ रही है, आपको लग रहा है कि कंटेंट अच्छा है, वीडियो की क्वालिटी अच्छी है, तो इसके लिए ज़्यादा आपको कुछ नहीं करना है। हमें अप्रिशिएट करने के लिए लाल वाला बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल वाला आइकन जरूर प्रेस कर लेना, जिससे आपको प्रतिदिन सुबह छह बजे Current Affairs की क्लास का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। इसके अलावा भी अपनी अलग अलग क्लासें आती रहती है, जिसके अंदर ल्यूसेंट जीके के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हो गए या कोई सब्जेक्ट पर जो इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज बनते हैं, कोई टॉपिक को अपन शॉर्ट में डिस्कस करना हो तो ऐसी चीज़ें मैं करवाता रहता हूँ। उनको अगर आपको चेकआउट करना है तो प्लेलिस्ट सेक्शन में जाकर प्रत्येक सब्जेक्ट की प्लेलिस्ट मिलेगी, वहाँ से आप चेकआउट भी कर सकते हो। किसी भी प्रकार की पीडीएफ चाहिए तो वो मिलेगी Telegram channel पर, उसके लिए Telegram channel ज्वाइन कर लेना। Telegram channel की लिंक कहाँ मिलेगी वो आपको पता है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। अगला क्वेश्चन क्या है, भारत में साल भर चलने वाले रामायण महोत्सव की मेजबानी कौन करेगा? भारत के अंदर इस साल पूरी साल एक रामायण महोत्सव चलेगा, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है। और ये कल से शुरू हो गया है, ठीक है। ये मैंने कैसे रामायण की फोटो डाली है जो दिल्ली से शुरू हुआ है। कहाँ से शुरू हुआ है? दिल्ली से शुरू हुआ है या दिल्ली इसकी मेजबानी करेगी? पूरा मैटर क्या है डिटेल एनालिसिस से कवर कर लेते हैं। ये उत्सव 18 जनवरी को दिल्ली के ऐतिहासिक पुराना किला से शुरू होने वाला है, यानी आज शुरू होगा, ठीक है। ये प्रोग्राम आज 18 जनवरी, तो आज ये प्रोग्राम शुरू होगा दिल्ली के पुराने किले से, ठीक है। और ये लखनऊ, अयोध्या और वाराणसी जैसे विभिन्न शहरों से होकर गुजरेगा। भारत रामायण के उत्सव और इसके सांस्कृतिक महत्व के माध्यम से वैश्विक संबंध तलाशने के लिए एक साल तक चलने वाले उत्सव शुरू करने के लिए तैयार है। अयोध्या में राम मंदिर के उद्घाटन के साथ ये रामायण के माध्यम से दुनिया को एकजुट करने वाले एक सांस्कृतिक उत्सव की शुरुआत का प्रतीक है। इसके अंदर ज़्यादा कुछ नहीं होगा, लोग अलग अलग जगह जाएंगे और रामायण दिखाएंगे लोगों को या रामायण का मंचन करेंगे। तो ये कहाँ से शुरू हो रहा है? 18 जनवरी से दिल्ली के जो पुराना किला है वहां से शुरू हो रहा है। उसके बाद ये लखनऊ जाएगा, अयोध्या जाएगा, वाराणसी जाएगा, विभिन्न शहरों के अंदर ये एक साल तक चलेगा। तो शुरू कहाँ से हो रहा है? दिल्ली से शुरू हो रहा है और ये आज शुरू होगा। आज 18 जनवरी है तो ये आज से प्रोग्राम शुरू होगा। अगला क्वेश्चन क्या है? An uncommon love the early life of Sudha and Narayan Murthy पुस्तक के लेखक कौन है? कल इस पुस्तक का विमोचन हुआ था। पुस्तक का नाम वापस देख लो आप एक बार, an uncommon love the early life of Sudha and Narayan Murthy. इसकी लेखिका कौन है? तो चित्रा बनर्जी दिवाकरोनी, ठीक है। चित्रा बनर्जी दिवाकरोनी ने पुस्तक लिखी है an uncommon love the early life of Sudha and Narayan Murthy. ये कौन है? तो यह है चित्रा बनर्जी, जिन्होंने ये पुस्तक लिखी है। तो आप इसको याद करने की कोशिश करना, करंट में ये पुस्तक पूछी जा सकती है। अगला क्वेश्चन, भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2023 किस राज्य में शुरू हुआ है? तो ये कल शुरू हुआ था, कल 17 तारीख थी तो कल शुरू हुआ था अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2023। 2023 का है जो कि अब 24 में हो रहा है। किस राज्य में शुरू हुआ था? तो हरियाणा। हरियाणा राज्य के अंदर भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2023 शुरू हुआ है। इसको लेकर थोड़ी अपन डिटेल एनालिसिस भी कर लेते हैं। भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2023 17 जनवरी को शुरू हो गया है, तो कल ये शुरू हो गया है। भारत के और नेशनल इनोवेशन फाउंडेशन इंडिया द्वारा समन्वित, तो ये दो चीज़ों के कोऑर्डिनेशन से चल रहा है। एक तो भारत है, उसके साथ एक ये नेशनल इनोवेशन फाउंडेशन है, ये दोनों मिलकर इसको चला रहे हैं। उनके द्वारा समन्वित IISF 2023 यानी इसकी फुल फॉर्म है भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव की। उसका उद्देश्य क्या है? तो वैज्ञानिक स्वभाव को बढ़ावा देना, उपलब्धियों को स्वीकार करना और भारतीय आबादी के बीच जागरूकता फैलाना इसका उद्देश्य है। इस बार भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2023 में 22 देश भी भाग ले रहे हैं। तो अब की बार इस जो महोत्सव के अंदर 22 अलग अलग देश भाग ले रहे हैं, इनको याद करना जरूरी नहीं है, ठीक है। उद्देश्य क्या है? वैज्ञानिक स्वभाव को बढ़ावा देना, उपलब्धियों को स्वीकार करना और भारतीय आबादी के बीच जागरूकता फैलाना, ठीक है, ये इसका उद्देश्य है। भारत के और जो नेशनल इनोवेशन फाउंडेशन इंडिया, उनके द्वारा उनके कोऑर्डिनेशन से ये प्रोग्राम हो रहा है और हरियाणा के अंदर ये कल शुरू हुआ है, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं।
विश्वनाथ आनंद को पछाड़कर कौन बने भारत के नंबर वन शतरंज खिलाड़ी? तो भारत के नंबर वन शतरंज के खिलाड़ी वापस जो विश्वनाथ आनंद है उनको पीछे छोड़ दिया है, और जो प्रज्ञानंदन है, जो प्रज्ञानंदन है वो भारत के नंबर वन शतरंज के खिलाड़ी बन गए हैं। ये प्रज्ञानंदन की फोटो है, चेन्नई के खिलाड़ी है ये, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है। इनके बारे में थोड़ा डिटेल एनालिसिस कर लेते हैं कि इनको प्रथम रैंक कैसे मिली है, पूरा मैटर क्या है। चेन्नई के 18 वर्षीय शतरंज खिलाड़ी रमेश बाबू प्रज्ञानंद ने चीन के विश्व चैंपियन डिंग लीरेन को हराकर अपने करियर में एक ऐतिहासिक उपलब्धि हासिल की है। तो इन्होंने कल हराया था, किसको हराया था? डिंग लीरेन को हराया था। 18 वर्षीय चेन्नई के खिलाड़ी है रमेश बाबू प्रज्ञानंदन, ठीक है। तो इन्होंने चीन के जो विश्व चैंपियन डिंग लीरेन है उनको हराया था। ये महत्वपूर्ण जीत विजक ओनजी में आयोजित 2024 टाटा स्टील शतरंज टूर्नामेंट के चौथे दौर के दौरान हुई थी। जो टाटा स्टील शतरंज टूर्नामेंट चल रहा है उसके चौथे दौर के अंदर इन्होंने डिंग लीरेन को हराया था। डिंग लीरेन के खिलाफ जीत ने न केवल प्रज्ञानंद के लिए एक व्यक्तिगत जीत दर्ज की, बल्कि उन्हें शीर्ष रेटेड भारतीय खिलाड़ी के रूप में महान विश्वनाथ आनंद से आगे निकलने में भी मदद की है। सत्ताईस सौ अड़तालीस पॉइंट तीन F I D E live rating के साथ प्रज्ञानंद ने आनंद की सत्ताईस सौ अड़तालीस रेटिंग को थोड़ा पीछे छोड़ दिया है। जो भी विश्वनाथ आनंद है उसकी वर्तमान में रेटिंग क्या है, एफ I D E की लाइव रेटिंग क्या है, सत्ताईस सौ अड़तालीस। जैसे ही जो चेन्नई के खिलाड़ी है रमेश बाबू प्रज्ञानंद, उन्होंने चीन के विश्व चैंपियन डिंग लीरेन को हराया था टाटा स्टील शतरंज टूर्नामेंट के अंदर। उसके बाद उनकी जो एफ I D E की रेटिंग है वो सत्ताईस सौ अड़तालीस पॉइंट तीन हो गया, तो जीरो पॉइंट तीन से आगे निकल गए हैं रमेश बाबू प्रज्ञानंद। इसी के साथ वो भारत के नंबर वन शतरंज खिलाड़ी एक बार फिर से बन गए हैं। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन, भारतीय नौसेना अकादमी एजीमाला के कमांडेंट कौन बने हैं? जो भारतीय नौसेना अकादमी है एजीमाला के अंदर, उसके नए कमांडेंट कौन बने हैं? तो वाइस एडमिरल विनीत। जो वाइस एडमिरल विनीत मेकार्टी हैं वो भारतीय नौसेना अकादमी एजीमाला के कमांडेंट बने हैं। ये विनीत की फोटो है, वाइस एडमिरल विनीत है और ये भारतीय नौसेना अकादमी एजीमाला के कमांडेंट हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन, हाल ही में किसे आईयूसीएन रेड लिस्ट में असुरक्षित के रूप में वर्गीकृत किया गया? आपको पता है जब कोई भी जीव या कोई भी वनस्पति है वो असुरक्षित हो जाती है या विलुप्त होने लगती है तो उसको आईयूसीएन रेड लिस्ट के अंदर उसको नोट डाउन कर देता है। उसी श्रेणी के अंदर जो हिमालयन वुल्फ है उसको भी आईयूसीएन ने रेड लिस्ट के अंदर असुरक्षित रूप से वर्गीकृत कर दिया है हिमालयन वुल्फ को, ठीक है। ये हिमालयन वुल्फ की एक फोटो है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है। कल मैंने आपसे एक क्वेश्चन पूछा था, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने युवा निधि योजना का अनावरण किया है जिसका उद्देश्य राज्य के स्नातकों और डिप्लोमा धारकों को बेरोजगारी सहायता प्रदान करना है? तो यह कर्नाटक राज्य सरकार की एक योजना है जिसका नाम है युवा निधि योजना। इसके बारे में थोड़ा डिटेल एनालिसिस भी कर लेते हैं। स्नातक बेरोजगार जिन्होंने यानी बी ए बी एस सी कुछ डिग्री कर रखी है उनको तीन हजार रुपये प्रति महीने, और जो डिप्लोमा धारक है जिन्होंने किसी न किसी सेक्टर के अंदर डिप्लोमा कर रखा है उनको पंद्रह सौ रुपये प्रति महीना दिया जाएगा। दो साल तक ये बेरोजगारी भत्ता मिलेगा। इसके साथ में कौशल प्रशिक्षण भी दिया जाएगा ताकि दो साल के बाद उन्हें रोजगार पाने में मदद मिल सके। तो ऐसी योजना कर्नाटक राज्य सरकार ने शुरू की है जिसका नाम युवा निधि योजना रखी है। कर्नाटक के बारे में स्टैटिक्स जीके क्या है? कर्नाटक की राजधानी है बेंगलुरु या बेंगलोर। मुख्यमंत्री है सिद्धारमैया। कौन है मुख्यमंत्री? सिद्धारमैया है। राज्यपाल है थावरचंद गहलोत। ठीक है, तो कर्नाटक के राज्यपाल कौन है? थावरचंद गहलोत है। ये था कल का क्वेश्चन। आज वापस मैं आज का क्वेश्चन आपको बताता हूँ। ये है आज का क्वेश्चन जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है और कल इस पर अपन डिटेल एनालिसिस करेंगे। जो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होते हैं वही मैं अगले दिन देता हूं, तो आपको कम से कम ये क्वेश्चन तो याद होना चाहिए। ये कब याद होगा? जब कमेंट में इसका आंसर दोगे तो आपको ये लाइफ टाइम के लिए याद हो जाएगा। क्वेश्चन क्या है? अभ्यास आयुत्या, अभ्यास आयुत्या नौसैनिक अभ्यास किन दो देशों के बीच संपन्न हुआ है? ऑप्शन नंबर एक है भारत और श्रीलंका, ऑप्शन नंबर दो है भारत और थाईलैंड, ऑप्शन नंबर तीन है भारत और मलेशिया, ऑप्शन नंबर चार है भारत और इंडोनेशिया। तो अभ्यास आयुत्या किन दो देशों के मध्य हुआ है? इसमें से आपको राइट आंसर बताना है। राइट आंसर आप कमेंट बॉक्स में जल्दी से छाप देना, कल इस पर अपन डिटेल एनालिसिस कर लेंगे। क्लास को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको वीडियो की क्वालिटी और कंटेंट की क्वालिटी पसंद आई, आपको लगा कि सर ने वीडियो की क्वालिटी अच्छी रखी है और इसमें कंटेंट और भी अच्छा रखा है, तो आप लाल वाला बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल वाला आइकन जरूर प्रेस करना, जिससे आपको प्रतिदिन सुबह छः बजे Current Affairs की क्लास की नोटिफिकेशन मिल जाएगी। इसके अलावा आपको अलग अलग टॉपिक्स पर क्लासें मिलती रहेगी। सारी पीडीएफ डालता हूँ Telegram channel पे, तो Telegram channel ज्वाइन करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram channel का लिंक है, वहाँ से आप Telegram channel को ज्वाइन कर लेना। मिलते हैं फिर किसी नए सेशन के साथ, तब तक अपनी पढ़ाई जारी रखो, अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखो। टेक केयर, जय हिंद।